गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का Fabulous Academy पे। और जितने भी मेरे प्यारे प्यारे विद्वान दोस्त जुड़े हैं सबका तहे दिल से एक बार फिर स्वागत। प्यारे साथी हरीश कुमार जी, शिव प्रकाश जी राम राम, अनिल कुमार जी राम राम, नमस्कार जी, बिल्कुल अनिल जी बोल रहे हैं गुरुदेव राम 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 राम। अनिल जी बोल रहे हैं डीजे बुलवा के आपके आने के लिए। अरे भाई साहब डीजे की जरूरत नहीं है, डीजे तो अभी शादियों का माहौल चल रहा है तो वहां बज रहे हैं, तो नाचने का आनंद लीजिएगा उस डीजे के ऊपर, क्योंकि आदमी जब नाचता है और जब गाता है ना तो उसका स्ट्रेस बहुत कम होता है। समय समय पे नाचना भी चाहिए, समय समय पे गाना भी चाहिए मेरे विद्वानों। तो डीजे का मौसम अभी शादी में चल रहा है, वहीं बजने दीजिएगा। जीत सिंह शेखावत साहब आपका भी स्वागत है इस प्यारे से सेशन में। रावल सिंह राजपूत साहब भी जुड़ चुके हैं, अभिषेक जी भी जुड़ चुके हैं, दीपसा जी, सभी मेरे प्यारे विद्वान दोस्त जुड़ चुके हैं। और अब शुरुआत करते हैं इस प्यारे से सेशन की, जो महिला एवं बाल अपराध का Rajasthan Police के लिए अपना महत्वपूर्ण दोस्तों ब्रह्मास्त्र साबित होने वाला है। और उस ब्रह्मास्त्र के अंतर्गत आज पहला तीर फेंकते हैं मेरे विद्वान दोस्तों सुनील जी, बिल्कुल सभी मेरे प्यारे विद्वान दोस्तों का, ऑफिशियल साहब शिवराज जी जुड़ रहे हैं, सभी का विद्वान दोस्तों का स्वागत है। और पहला तीर आप लोगों के सामने है, सेशन को फटाफट लाइक और शेयर करते चलो मेरे विद्वानों। और पहला क्वेश्चन बोर्ड के सामने बोलता है कि घरेलू हिंसा अधिनियम में बालक कौन है। देखिएगा यहां बालक पूछा जा रहा है और वो भी किसमें पूछा जा रहा है, घरेलू हिंसा के अंतर्गत। हम आपको आगे चल करके एक किशोर न्यास अधिनियम भी पढ़ाएंगे, एक पोक्सो एक्ट भी पढ़ाएंगे। कौन कौन सा, एक तो POCSO protection of child offence 2012 पढ़ाएंगे, एक हम आप लोगों को पढ़ाएंगे किशोर न्यास अधिनियम, किशोर न्यास एक्ट 2015। यहां पर हम आपको बालक, बच्चा, किशोर सबकी परिभाषा बताएंगे। यहां घरेलू हिंसा में बालक की परिभाषा क्यों पूछी जा रही है कि घरेलू हिंसा अधिनियम की धारा 19 बोलती है भरण पोषण का अधिकार। कौन सी धारा बोलती है? धारा 19 बोलती है विद्वानों भरण पोषण का अधिकार, भरण पोषण का, भरण पोषण का अधिकार, भरण पोषण का अधिकार मेरे विद्वान दोस्तों।
और भरण पोषण में महिला खुद भी शामिल होगी और उसका पुत्र जो बालक होगा वो भी शामिल होगा। यहां बालक में शामिल है विद्वानों 18 वर्ष से कम उम्र का व्यक्ति और इसके अंतर्गत दत्तक ग्रहीता सौतेला बालक सम्मिलित है। सौतेला बालक या दत्तक पुत्र, गोद लिया हुआ पुत्र से क्या मतलब है? मान लो पति पत्नी है, उनके पुत्र रत्न प्राप्ति नहीं होती है, यानी वो बांझ रहती है महिला जिसके पुत्र या पुत्री का जन्म नहीं होता है, उन्होंने किसी दूसरे के बच्चे को गोद लिया, वो दत्तक पुत्र हो गया, गोद लिया हुआ पुत्र हो गया, और फिर आने वाले समय में उन दोनों के बीच में तलाक हो जाता है, तो पुरुष यह बात नहीं बोल सकता कि यह लड़का मेरा नहीं है, उनका भी उनको भरण पोषण देना होगा मेरे विद्वान दोस्तों। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा रे अपना? डी हो जाएगा। और मेरे जितने भी लाडले साथी बोल रहे हैं, अभिषेक झाझरिया जी, अनिल कुमार जी, सुनील जाखड़ साहब जी, अनिल रेगर साहब जी, पूनम चौधरी जी, दीप शाह जी, नाथावत जी बोल रहे कि आप में कोर्स में जीके कौन पढ़ाएगा सर, राजस्थान पुलिस बेच। मैंने भाई साहब हम ही पढ़ाएंगे, टेंशन मत लीजिएगा। नाथावत जी डी बता रहे हैं, दीप शाह जी डी बता रहे हैं, सभी मेरे विद्वान दोस्तों का डी आंसर आ रहा है और एकदम सही जवाब आ रहा है। Sir my first class Jinkal Kumar ji, बहुत स्वागत है आपका पहली क्लास के अंतर्गत इस राजस्थान पुलिस की लाइव क्लास के अंतर्गत दोस्तों, जो महिला बाल अपराध के लिए अपने चल रही है। और मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि अगर आपने कंटिन्यू पंद्रह दिन के अपने साथ जुड़े रहे तो आपका कोर्स भी मैं कंप्लीट कराऊंगा एक एक टॉपिक वाइज दोस्तों। और विश्वास दिलाता हूं मैं आपको वादे के साथ कि एक सिंगल क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा दोस्तों। विशाल परेवा जी भी जुड़ चुके हैं, शिवप्रकाश जी डी, बिल्कुल आ जाओ। अपना अगला क्वेश्चन बोलता है कि घरेलू हिंसा अधिनियम में घरेलू नातेदारी से क्या तात्पर्य? अरे भाई साहब हम बार बार पढ़ रहे थे नातेदार रिश्तेदार ये क्या होते हैं दोस्तों? अरे दोस्तों नातेदार रिश्तेदार, नातेदार रिश्तेदार ये क्या होते हैं, ये क्या होते हैं जरा बताइएगा एक बार। ये बोलता है कि दो व्यक्तियों की नातेदारी जो परिवार के भीतर रहती है, पहली कंडीशन, दो व्यक्तियों की नातेदारी जो परिवार के भीतर रहती है, हो सकता है। आगे बढ़ते हैं, आगे बोलता है कि एक या एक, एक या अधिक व्यक्ति की नातेदारी जो साझा गृहस्थी में रहती है, हो सकता है। शी बोलता है कि दो व्यक्तियों के मध्य, हाँ दो व्यक्तियों के मध्य नातेदारी जो साझा गृहस्थी में रहते हैं या किसी भी समय रहे हैं पहले, जब वे समरकता, समरकता मतलब किसी ना किसी एक ही खून से उनका रिश्ता है, वो बुआ का लड़का है, वो मामा का लड़का है, वो मौसी का लड़का है, वो बहन का भांजा है, वो एक ही समरकता विवाह या दत्तक ग्रहण की नातेदारी से संबंधित है। और सभी लाडलों का जवाब भी सही आ रहा है मेरे विद्वानों, अरे सबका सही जवाब आ रहा है। अनिल जी, सुनील, रामू चौधरी जी, सुरेश सोनिया साहब जी, योगेश सोरन साहब, अनिल जी, शिमी सिंह, पूनम चौधरी, हरीश कुमावत, योगेश, जितेंद्र सिंह, सभी मेरे लाडले विद्वानों का एकदम राइट जवाब है दोस्तों।
ठोको लाइक इस बात पे, लाइक तो बनता है। सुनीता पचार जी भी जुड़ चुके हैं अपने साथ और जिंकल गिरिराज सिंह जी काफी विद्वान साथी जुड़ रहे हैं। सेशन को फटाफट लाइक शेयर करते चलो। और अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, अगला क्वेश्चन बोलता है लाडलो कि घरेलू हिंसा अधिनियम में सेवा प्रदाता, सेवा प्रदाता किसको नियुक्त किया जा सकता है। हमने आपको परिभाषा लिखाई थी, बिल्कुल वही परिभाषा हम बोल रहे हैं। हमने परिभाषा में बोल लिखा था कि राज्य के अंतर्गत ऐसी कोई संस्था, कोई ट्रस्ट, कोई सोसाइटी या कोई एनजीओ जो महिला कल्याण के कार्यों से जुड़ी हुई हो, उसे राज्य सरकार सेवा प्रदाता नियुक्त कर सकता है। दोस्तों क्या हम एक बार दोबारा बोलते हैं कि राज्य के अंतर्गत सरकार की देखरेख में ऐसी कोई संस्था चल रही है या ऐसा कोई ट्रस्ट चल रहा है या ऐसी कोई सोसाइटी बनी हुई है या ऐसा कोई एनजीओ बना हुआ है जो महिला के अधिकारों के बारे में बात करते हैं, महिला के कल्याण के बारे में बात करते हैं, उसे राज्य सेवा प्रदाता घोषित करता है। मेरे विद्वान दोस्तों आओ इधर क्या पड़ता है। पहला बोला है कि देखो सोसाइटी रजिस्ट्रीकरण अधिनियम के अधीन रजिस्ट्रीकृत स्वैच्छिक संगम, बिल्कुल ए तो अपना सही हो जाएगा। किसी संरक्षण अधिकारी को नहीं भैया जी, बी काट दो। अब बी काटते ही जिस जिस ऑप्शन में बी आता है वो नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो विद्वानों बच गया क्या? अरे सी बच गया। अरे क्या बच गया रे लाडलो? अरे सी। अरे थोड़ा सा दिमाग की बत्तियों को चालू रखा कीजिएगा। इस प्रकार के स्टेट में स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन ना बड़े प्यार से होते हैं दोस्तों। देखो कितने प्यार से हुए। हमने एक आ रहा था, दो नहीं, हमने क्या बी कैंसिल, बी नहीं होगा, बी नहीं होगा तो पहले ऑप्शन में काटो, जहां जहां पर बी है उसको हटाओ। ऐसे सवालों को ऑप्शन से किया करो। तो हमने देखो जिन सबको बी काटते तो बचा क्या, सी बच गया, यही उत्तर हो गया दोस्तों। सी पढ़ तो लेते हैं जरा क्या लिखा है कि कंपनी अधिनियम के अंतर्गत रजिस्टर्ड कोई कंपनी, दोस्तों अधिनियम के अंतर्गत भी रजिस्टर होनी चाहिए या राज्य सरकार द्वारा नियुक्त कोई अन्य अधिकारी नहीं। भाई साहब राज्य सरकार ऐसे कैसे ऐसे किसी तो अधिकारी को थोड़ी ना कर सकते हैं, ये तो एक संस्था होगी। क्या होगी? अरे एक संस्था होगी मेरे विद्वानों। और दीप साजी डी बिल्कुल चालान कर चुका, रामू चौधरी जी आपका भी चालान कर चुका, अनिल जी का भी, अभिषेक साहब का भी, गिरी राज सिंगा जी, हरीश कुमार, पूनम चौधरी। अरे भाई साहब चालान नहीं कटा है, डी बिल्कुल सही है। अरे डी सही है, सी वालों का चालान कटा है। अरे भरत चतुर्वेदी जी गुड मॉर्निंग, आपका भी स्वागत है। फ्यूचर फौजी साहब, वाह गुरुजी फौजी साहब भी जुड़ चुके हैं, स्वागत है फौजी साहब आपका भी। और मेरे विद्वान दोस्तों सर नमस्ते, अभिषेक जी आपका भी स्वागत है। और एक खास बात और सुनाते हैं आप लोगों को प्यारी सी, सुबह सुबह सात बजे, सात बजे कल सुबह, कल नहीं मतलब अब तो रोज ही होगा, आज ही नहीं हुई थी दोस्तों, रोज सुबह सात बजे अपनी करंट अफेयर की क्लास होगी, करंट अफेयर की क्लास होगी दोस्तों। सुबह सुबह नाश्ता हम इसी का करते हैं करंट के साथ, है ना, करंट के साथ नाश्ता करते हैं। और महिलाओं के बाल अपराध के साथ दोस्तों हम क्या कर लेते हैं, डिनर कर लेते हैं और फिर शुभरात्रि भी कर लेते हैं। सर्दियों का मौसम है, जल्दी सो जाना चाहिए, जल्दी उठ जाना चाहिए रजाई में दोस्तों, है ना। आ जाओ, क्या बोलता है क्वेश्चन कि जो किसी स्त्री से शारीरिक संबंध स्थापित करने के लिए उसे स्पष्ट प्रस्ताव करता है तो कौन से अपराध में शामिल होगा। ये बात हमने आपको लिखा ही थी कि अगर कोई आदमी, अगर कोई आदमी किसी लड़की के, लड़की को प्रपोज करता है, जिसको प्रस्ताव को प्रपोज बोलते हैं इंग्लिश में, लड़की को प्रपोज करता है, लड़की उसको मना कर देती है कि देखिएगा भैया हमारे पहले से ही बॉयफ्रेंड है, आप हमारा बार बार पीछा मत कीजिएगा। लड़का फिर क्या करता है, कोई सोशल मीडिया के माध्यम से उसको दोस्तों उसके साथ, उसके साथ संबंध बनाने की कोशिश करता है, जैसे उसको फेसबुक रिक्वेस्ट में रिक्वेस्ट भेजता है, ईमेल के माध्यम से उसे बातचीत करने का बढ़ावा देता है, उसकी निगरानी करता है, उसका पीछा करता है। दोस्तों धारा तीन सौ चौवन डी लगती है यहां पर, कौन सी? अरे आईपीसी, आईपीसी तीन सौ चौवन डी लगती है मेरे विद्वान दोस्तों। पांच से सात साल के लिए जाओगे, लैंगिक उत्पीड़न के अंतर्गत आता है ये, किसमें? लैंगिक उत्पीड़न के अंतर्गत आता है। और मेरे प्यारे प्यारे विद्वान दोस्तों एकदम सही जवाब आ रहा है आपका भी। सर पांच बजे उठता हूं, अरे भाई साहब पांच बजे तो बहुत सर्दी रहती है, मैं तो एक दिन गलती से उठ गया था पांच बजे, वापस रजाई में सो गया। इतनी जल्दी भी मत उठा करो, इतने जल्दी भी मत उठा करो मेरे दोस्तों। अभिषेक जी, बी शिमी जी, जितेंद्र सिंह, जितेंद्र साहब, विशाल परेवा जी, सुनीता पचार जी, अभिषेक जी, झाझरिया जी बोल रहे कि मैं चार बजे उठता हूँ। अरे भाई साहब चार बजे उठ करके करते क्या हो रहे आप? अनिल जी बता रहे हैं आईपीसी तीन सौ चौवन डी। अरे गिरिराज सिंह जी आपका भी बी जवाब बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और दोस्तों ये क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन बहुत सारी एग्जाम में पूछा गया था। ये क्वेश्चन लास्ट ईयर जो आपका अपना पेपर हुआ था, लास्ट ईयर के अंतर्गत भी ये क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा गया था। हाल ही में जो Rajasthan Police की जो एसआई की एग्जाम हुई है, इसके अंतर्गत भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि विशाखा गाइडलाइन 1997 किस राज्य से संबंधित है? विशाखा गाइडलाइन मैंने कहानी सुनाई थी आप लोगों को, पता है कि नहीं पता, या फिर से सुनाई जाए? अरे कहानी फिर से सुनाई जाए या आपको याद है? देखो जवाब तो बिल्कुल सबके सही आ रहे हैं, बिल्कुल गलत आ रहे हैं, सबके चालान कट रहे हैं एक दो को छोड़ करके। अरे एक दो के छोड़ करके सबके चालान कट रहे हैं भाई साहब, पुलिस में जा रहे हो, कैसे गलत जवाब दे रहे हो रे विद्वानों? अरे अभिषेक जी, अनिल जी, संदीप साहब, सुनीता जी, बिल्कुल गलत है, बी तो होगा ही नहीं। जोरा राम जी, अरे भाई साहब सुनाओ देखिएगा, एक महिला थी राजस्थान में, जयपुर जिले की, उस महिला का नाम था भंवरी देवी। क्या नाम था? भंवरी देवी। दोस्तों आप जो सोच रहे हो वो भंवरी देवी नहीं, वो 2011 का मामला था दोस्तों। ये मामला है उन्नीस सौ बानवे के लगभग का। इस महिला ने क्या कर दी, सर मैं चार बजे उठता हूं और कैनोट क्या है और कन्नोट करेला हूं क्या, जो भी है भी बात करेंगे। देखो शी बिल्कुल राजस्थान से ही आ रहा है दोस्तों। भंवरी देवी राजस्थान के जयपुर जिले से संबंध रखती थी दोस्तों, और भंवरी देवी किसी एक एनजीओ में काम करती थी, ग्राम विकास से संबंधित जुड़ा हुआ एनजीओ था, उसमें काम करती थी। और भंवरी देवी नीची जाति से बिलोंग करती थी और भंवरी देवी के ही गांव के ऊंची जाति के कुछ लोग दोस्तों एक छह माह की लड़की की शादी कर रहे थे। ये थोड़ा सा देख लेना, छह महीने की लड़की का, छह महीने की लड़की की शादी कर रहे थे। तो भंवरी देवी ने पुलिस के माध्यम से उस शादी को रुकवा दिया दोस्तों। उसके बाद में जो गांव के बड़ी जाति के लोग थे जिनकी शादी रुकी थी, उन सब ने मिलकर के भंवरी देवी का रेप हुआ दोस्तों, बलात्कार किया भंवरी देवी के पति के सामने। उसके पति को भी दोस्तों मारपीट की, भंवरी देवी के साथ भी मारपीट की। और जब भंवरी देवी ने पुलिस में कंप्लेन दर्ज करवाई तो उसकी पहले तो कंप्लेन लिखी नहीं गई, और उसके बाद में जब लिखी गई थी दोस्तों तो जितने भी आरोपी थे सबको तीन महीने में ही बरी कर दिया था। डॉक्टर वगैरह, पुलिस वगैरह, जज साहब वगैरह, जितने भी लोग थे सब के सब दोस्तों उन बड़ी जाति के जो लोग थे उनसे मिले हुए थे। जब ये मामला काफी हाईलाइट हुआ तो एक विशाखा नाम का एनजीओ था दोस्तों, आईपीएस महिला थी, उन्होंने उसको एक भयंकर तरीके से पूरे भारत में लार्ज स्केल पे दोस्तों आंदोलन चलाए थे। फिर दोस्तों सबसे पहले जो मामला आया था वो विशाखा बनाम राजस्थान सरकार आया था उन्नीस सौ चौरानवे में। क्या आया था? विशाखा, विशाखा बनाम राजस्थान सरकार, विशाखा बनाम राजस्थान सरकार। ये मामला कब आया था मेरे विद्वानों? उन्नीस सौ चौरानवे में। और दूसरा आया विशाखा बनाम, विशाखा बनाम भारत सरकार, भारत सरकार। ये मामला आया मेरे विद्वान दोस्तों, अरे सरकार, अरे भैया जी, अरे भैया जी, सरकार 1997 में, ठीक है ना, 1997 में। उन्नीस सौ चौरानवे के अंतर्गत हाई कोर्ट ने क्या बोला कि हर राज्य का यह कर्तव्य होगा कि महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित काम किया जाए। कोई सुनवाई नहीं हुई, कोई भी सुनवाई नहीं हुई मेरे विद्वान दोस्तों। उसके बाद में विशाखा बनाम भारत सरकार वाद उन्नीस सौ सत्तानवे में आया और इस वाद में स्पष्ट रूप से किया गया था कि महिलाओं का जो अनुच्छेद 14 है समानता का अधिकार और अनुच्छेद 21 है दोस्तों जीवन जीने का अधिकार, एक मर्यादित जीवन जीने का अधिकार, ये महिलाओं के साथ जो उत्पीड़न होता है उनका उल्लंघन होता है, यानी महिला के मूल अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है दोस्तों।
तब जाकर के इसका संज्ञान 2013 में लिया गया था और कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न अधिनियम 2013 में बनाया गया था। सीधा पूछा जाएगा विशाखा केस का संबंध या विशाखा गाइडलाइन, विशाखा गाइडलाइन या विशाखा केस कैसे भी पूछा जा सकता है जिनका संबंध राजस्थान सरकार से था। मेरे विद्वान दोस्तों, उम्मीद करता हूं मेरे सभी लाडले साथियों को समझ में आया होगा। बस थोड़ा सा लाइक्स बनता है। विराट कोहली जी, सर मैं आपका फैन हूं। अरे भाई साहब देखिएगा विराट कोहली भी आ रहे हैं, अब तो बस हार्दिक पांड्या की कमी रही है। रोहित शर्मा जी का बेटा आ जाए तो फिर चाहे क्या, और अनुष्का जी आ जाए तो फिर तो और भी अच्छी बात है। लाइक करते हैं चलो इस बात पे, देखिएगा जल्दी आ जाएगी आप लोगों का अगर प्यार ऐसे ही रहा तो, आपका प्यार ऐसे ही रहा तो जल्दी आ जाएगा मेरे विद्वान दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या बोलते हैं, अगला क्वेश्चन बोल रहा है आपको कि कार्यस्थल पर महिलाओं के साथ यौन उत्पीड़न अधिनियम किन संस्थानों पर लागू होता है। कहने का मतलब क्या है, ये पूछ रहा है कि कार्यस्थल क्या होता है। अरे कार्यस्थल क्या होता है, वर्क प्लेस जिसको बोला जाता है दोस्तों। अरे वर्क प्लेस, वर्क प्लेस दोस्तों क्या होता है, पहली चीज वर्क प्लेस दोस्तों वह होता है कि ऐसा स्थान या ऐसा संस्थान, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे वो निजी हो, चाहे वो गवर्नमेंट मतलब क्या बोलते हैं उनको, प्राइवेट या निजी मतलब सरकारी हो, सॉरी प्राइवेट हो या सरकारी हो, जहां पर 10 या 10 से अधिक लोग काम करें। दोबारा सुनना, ऐसा स्थान जहां पर 10 या 10 से अधिक लोग काम करें वो क्या कहलाता है? अरे क्या कहलाता है विद्वानों, वो कार्यस्थल कहलाता है। जैसे ये है कि 10 से कम काम करने वाले व्यक्ति काट दो भाई साहब, बी है 10 से अधिक काम करने वाले ये लो, बाकी पढ़ने की जरूरत नहीं है, पढ़े तो 50 से कम नहीं भाई साहब, कितने भी हो सकते हैं, मिनिमम 10 या 10 से अधिक काम करने वाला जो स्थान होता है वो क्या होता है मेरे विद्वान दोस्तों? अरे वो कार्यस्थल के अंतर्गत आता है। याद आ रहा है ना? अरे विद्वानों गलत तो नहीं कर रहे हैं आप। दीप शाह जी, राम चौधरी जी, मनीराम सैनी साहब, विशाल जी, जोरू साहब जी, क्या नाम लिखा है यार, जोराम म्यूजिकल ग्रुप कोकण वाली, अरे भैया जी, सूर्य क्लासेज, अभिषेक जी, दीप शाह जी, अनिल रेगर साहब, अनिल कुमार जी, सूर्य क्लासेज, सबका सही है। विराट कोहली जी बिल्कुल बेटा, विराट कोहली जी बिल्कुल सही है। प्रेस विशाल साहब आपका भी बिल्कुल सही है डियर। अगला क्वेश्चन बताते हैं, गिरिराज सिंह जी का भी, भी है, कोहली साहब बिल्कुल पधार चुके हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है कि कार्यस्थल पर महिलाओं के साथ नियम 2013 कब प्रभाव में आया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, क्या है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हमने देखो इतने बाद जो हमारे पास क्वेश्चन आ रहे थे, सबसे पहले ज्यादातर अपने पास क्वेश्चन किसके, घरेलू हिंसा अधिनियम के, किसके, घरेलू हिंसा, घरेलू हिंसा एक्ट, एक्ट दो हजार, अरे दो हजार नहीं, दो हजार पांच के। अब अपने पास जो ज्यादातर क्वेश्चन आ रहे हैं वो किसके आ रहे हैं, कार्यस्थल पर, कार्यस्थल पर, कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न, यौन उत्पीड़न यौन उत्पीड़न अधिनियम, यौन उत्पीड़न अधिनियम अधिनियम 2013 दोस्तों, ठीक है ना, 2013 ये आ रहे थे दोस्तों। जितने भी मेरे विद्वान जुड़े हैं, सेशन को लाइक शेयर बनता है और 9 दिसंबर 2013 आप लोगों का शत प्रतिशत सही। आ जाओ आगे चल लेते हैं। बिल्कुल दीप शाह जी, राकेश जी, अनिल साहब, चेनाराम जी, शिव प्रकाश जी, विशाल जी, शिमी, सभी का एकदम सही जवाब आ रहा है सही। बस थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, लाइक्स कम आ रहे हैं बेटा, क्या है लाइक्स कम आ रहे हैं। रामू राम जी, चौधरी साहब, बी बिल्कुल आपका चालान कर चुका है। अरे बी वालों आपका चालान कर चुका है। अनिल साहब एसएससी जीडी का पेपर किस किस का हो गया आज बताइएगा भाई, एसएससी जीडी वालों। अरे एसएससी जीडी में आज किस किस का पेपर था जरा बताओगे क्या? जरा बताइएगा तो सही अपने विद्वान दोस्त कौन कौन है जिनका जिनका एसएससी जीडी में पेपर शानदार हुआ है। राकेश साहब राम राम, स्वागत है राकेश जी आपका भी इस प्यारे से सेशन में। और अगला क्वेश्चन है दोस्तों आप लोगों के सामने कि निम्न में से कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न की परिभाषा के अंतर्गत शामिल नहीं है। देखो हमने घरेलू हिंसा अधिनियम में घरेलू हिंसा में क्या क्या पढ़ा था कि घरेलू में मानसिक मौखिक मानसिक मौखिक भावनात्मक हिंसा आती है, शारीरिक हिंसा आती है, आर्थिक हिंसा आती है, लैंगिक हिंसा आती है। यहां पर हम पढ़ रहे हैं, अरे यहां पर हम पढ़ रहे हैं मेरे विद्वान दोस्तों कि कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न की परिभाषा में तुम्हें शामिल नहीं पूछ रहे हैं। पहला आ रहा है कि कार्यस्थल का झांसा देकर यौन संबंध बनाने का प्रयास करना। क्या है? कार्यस्थल का झांसा देकर यौन संबंध बनाने का प्रयास करना अथवा बाध्य करना, बिल्कुल सही है पहला तो। दूसरा है कि महिला को आर्थिक रूप से प्रताड़ित करना, इसके बारे में हम थोड़ा सा सोचेंगे। तीसरा बोले कि कार्यस्थल पर अहितकारी व्यवहार की धमकी देना, बिल्कुल। अश्लील चरित्र दिखाना, बिल्कुल। ये सब किसमें आते हैं? कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न अधिनियम। हमने क्या पूछा है? नहीं आता है। नहीं में क्या आएगा रे विद्वानों? अरे भाई साहब बी आ जाएगा। क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा। बी कैसे आएगा सर? क्योंकि आर्थिक हिंसा कहां होती है? घरेलू हिंसा में। कार्यस्थल पर हिंसा कैसे होती है? मान के चलो ये ऑफिस है, मान के चलो ये ऑफिस बना हुआ है अपना, इस ऑफिस के ऊपर यहाँ पर टेबल लगी हुई है, इस ऑफिस के ऊपर यहाँ पर सब ये टेबलें लगी हुई है मेरे दोस्तों, इस प्रकार से टेबल लगी हुई है और इस प्रकार से इसके ऊपर इस प्रकार से इस पे दोस्तों बालिकाएं बैठी है। मान के चलो यहाँ पर गर्ल बैठा है, यहाँ पर बॉय बैठा है, यहाँ पर गर्ल है, यहाँ पर गर्ल है, यहाँ पर बॉय है, यहाँ पर बॉय है, इस प्रकार से बैठे। ये लोग क्या करेंगे, इन लड़कियों को ज्यादा देखेंगे, काम कम करेंगे। क्या करेंगे? काम कम करेंगे, लड़कियों को ज्यादा देखेंगे। ऐसा हुआ है, ऐसा हुआ है दोस्तों। 2008 से लेकर के 2012 तक के बेल्ट के अंतर्गत बात की जाए, हैदराबाद के अंतर्गत, बेंगलोर के अंतर्गत, गुड़गांव के अंतर्गत, दिल्ली के अंतर्गत काफी जब मामला हाईलाइट हुआ था तब जाके कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न अधिनियम 2013 आया था लाडलो, ऐसे नहीं आया रे।
अरे बी जवाब कैसे दे रहे हैं आप? सही दे रहे हैं। आ जाओ मेरे विद्वानों, आ जाओ मेरे शिमी जी, लोकेंद्र जी, विशाल साहब, अनिल साहब, रामू चौधरी जी, राहुल सैनी साहब जी, मुकेश कुचामन सिटी जी, बिल्कुल सुनील जाखड़ जी, शिव प्रकाश जी, अभिषेक मीना जी के जी बोले कि सर राजस्थान जीके की क्लास और लगवाओ, बिल्कुल लगवाएंगे मेरे डियर स्टूडेंट, टेंशन मतलब बहुत जल्दी, बहुत जल्दी राजस्थान जीके की भी क्लास लगवाने वाले हैं, टेंशन काहे ले रहे हो। अनिल जी बी बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। बस सेशन को लाइक ठोकते चलिएगा, लाइक्स में कंजूसाई मत करो मेरे लाडलो, लाइक्स में कंजूसाई मत करो मेरे विद्वान दोस्तों। शादियों का सीजन चल रहा है अभी तो थोड़ा आप, आप सब लोग क्या करके आए हो, थोड़ी मुझे लगता है काजू कतरी ज्यादा खा लिया आप लोगों ने, थोड़ी नींद भी आ रही है बच्चों को, कई कई लोगों को आ रही है ना। आ जाओ तो मेरे लाडले साथियों। आगे बोलता है कि स्थानीय शिकायत समिति द्वारा आरोपी के विरुद्ध निम्न में से कौन सा आदेश जारी नहीं कर सकता। क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़िएगा बालकों, नहीं पूछा है। चलो ये तो ठीक है, दिमाग में आइडिया आएगा कि सर ये स्थानीय शिकायत समिति क्या होती है। सुनो दोस्तों, सबसे पहले हम क्या देखे हैं, कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न अधिनियम, इसी का पार्ट है ये। कार्यस्थल में क्या होता है, ऐसा स्थान जहां दस या दस से अधिक लोग काम करते हैं, तो वहां पर दोस्तों एक आंतरिक शिकायत समिति होती है। क्या होती है? अरे एक आंतरिक शिकायत समिति होती है विद्वानों, आंतरिक समिति दोस्तों, ठीक है ना, आंतरिक शिकायत समिति होती है। ये क्या करती है दोस्तों, इस समिति के पास नब्बे दिनों के अंतर्गत महिला को शिकायत करना पड़ता है। क्या नब्बे दिनों तक महिला को शिकायत करवाना पड़ता है दोस्तों, पहली बात। दूसरी बात मेरे विद्वान दोस्तों इसके अंतर्गत क्या है, नब्बे दिनों में शिकायत करना। दूसरी बात, अगर कोई मामला आंतरिक शिकायत समिति से नहीं सुलझेगा तो वो स्थानीय शिकायत समिति के पास कर देगी, उसकी बड़ी होती है स्थानीय शिकायत समिति, स्थानीय शिकायत, शिकायत समिति, स्थानीय शिकायत समिति दोस्तों। स्थानीय शिकायत समिति अब क्या क्या कर सकती है, नौकरी से निकाल सकती है, लिखित माफी, माफी मंगवा सकती है, वेतन में वृद्धि पर रोक लग सकती है दोस्तों, पदोन्नति में रोक लगा सकती है। आगे लिख लो इसमें पदोन्नति, पदोन्नति को क्या बोलते हैं, प्रमोशन, ऐसे लिखते हैं प्रमोशन, प्रमोशन पर रोक लगा सकती है। और हमने आपकी क्लास में साफ साफ लिखवाया था कि विद्वानों पचास हजार से ज्यादा का जुर्माना नहीं लगा सकती। तो जवाब क्या हो जाएगा, जवाब ए हो जाएगा। और ए बोलता है कि एक लाख रुपए एक तो नहीं होगा लाडलो। सुनीता जी बी कैसे जवाब दे रहे हो, विशाल जी बिल्कुल गीत डी कैसे दे रहे हो? सर मजा आ रहा है, लोकेंद्र सिंह जी बता रहे हैं पढ़ने में मजा, बिल्कुल मेरे विद्वानों आप लोगों का प्यार ऐसा ही रहेगा, हमारा आशीर्वाद ऐसा ही चलता रहेगा आपके ऊपर। सिमी जी, संदीप चौधरी साहब, अनिल रेगर जी, दीप साहब, रामू जी, लोकेंद्र सिंह जी का ए, अनिल रेगर साहब जी का ए जवाब आ रहा है। मेरे लाडले साथियों, सबका ए वालों का जवाब ठीक आ रहा है, लेकिन जो बीच बीच में बीच जवाब दे रहे थे ना, उनका चालान थोड़ा सा कट गया। अरे उनका चालान कट गया लाडलो, बस लाइक शेयर करते चलो। अरे लाइक शेयर करते चलो मेरे साथियों, इसमें कंजूसाई मत करना। अगला क्वेश्चन बोलता है, पूनम चौधरी जी ने ए जवाब दिया, देखिएगा अनिल रेगर साहब ने भी ए दिया है, चेनाराम जी नायक साहब ने भी ए दिया है। क्या बोलता है क्वेश्चन कि अगर पीड़ित महिला स्थानीय शिकायत समिति के फैसले से संतुष्ट नहीं है तो कितने दिनों के अंतर्गत कोर्ट में अपील दर्ज कर सकती है। देखो होता क्या है, होता क्या है मेरे विद्वान दोस्तों, अरे सबसे पहले आंतरिक शिकायत समिति में, आंतरिक में नहीं है तो फिर क्या आता है स्थानीय शिकायत समिति में, और अगर स्थानीय शिकायत समिति के फैसले से दोस्तों सही नहीं है उसको ए, कि संतुष्ट नहीं है महिला, तो 90 दिनों के भीतर मेरे विद्वान दोस्तों कहां जा सकती है, कोर्ट में जा सकती है। पीएस चौधरी जी बोलते हैं कि प्रिंस वित्त श्रेया सरिता काई कर है, क्या बात कर रहे हैं मेरे विद्वान, हम भी नहीं समझ रहे हैं आपकी बात। अनिल, सुरेश, सोनिया, दीपसा, शिव प्रकाश, सुनीता प्रकाश, सुनील, जोराम जी, सुरेश जी, दिव्या, दीवू सिंह जी, अर्जुन सिंह जी, विशाल परेवा जी, विराट कोहली, अर्जुन सिंह, बिल्कुल भाई सब सब आ गए। अरे सब पधार रहे हैं, लाइक कर रहे हैं बराबर। बस विराट कोहली जी पधार चुके हैं, अनुष्का जी की कमी है मेरे विद्वान दोस्तों, और शर्मा जी के बेटे भी नहीं पधार रहे हैं अभी, क्या नाम है उनका, रोहित शर्मा जी, हार्दिक पांड्या भी आ जाते थोड़ा अच्छा हो जाता काम। मोदी जी भी आएंगे अभी तो, देखो जैसे जैसे एग्जाम पास में आ रही है मोदी जी भी आएंगे, टेंशन मत लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, सभी फ्रेंड लाइक और शेयर कर दो बिल्कुल दोस्तों। और सुबह सात बजे, अरे याद रखना भाई लोगों, सुबह सात बजे करंट अफेयर का नाश्ता रोज चलेगा अपना, ठीक है ना, जरूर पधारिए पधारिएगा सुबह सुबह सात बजे। रजाई के अंदर, रजाई में क्या सात बजे तो उठ जाते हो, जब मैं भी उठ जाता हूं तो आप भी उठ सकते हो सात बजे। तो शिव प्रकाश जी का जवाब ए आया है। अगला क्वेश्चन बोलता है भाई साहब कि निम्नलिखित में से महिलाओं, महिलाओं है ये महिलाओं नहीं है दोस्तों, महिलाओं की सुरक्षा या कल्याण से संबंधित कौन सा अधिनियम 2012 में भी नहीं आया था, ये 2013 में आया था, ठीक है ना, पारित किया गया। पहला है महिलाओं का अशिष्ट प्रतिषेध प्रतिरूप प्रतिषेध अधिनियम, ये तो दोस्तों उन्नीस सौ छप्पन में आया था, छियासी में आया था, उन्नीस सौ छियासी में आया था। उसके बाद में मेरे विद्वान दोस्तों घरेलू हिंसा सब आया था। फिर होता है कार्यस्थल पर महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न, अरे भाई साहब, और यहां पर क्या पूछा है 2013। अरे जवाब एक कैसे दे रहे हो संदीप चौधरी जी, मैथ कोच जी कर दिया है। अरे भाई साहब मैथ कोच साहब भी पधार चुके हैं, अगर किसी को मौत मैथ की टर्निंग लेनी है तो अपने मैथ कोच साहब भी पधार चुके हैं, ये भी मैथ की टर्निंग दे देंगे आप लोगों को, ठीक है ना। हाँ आपका भी स्वागत है सर प्यारे से सेशन के अंतर्गत।
विराट कोहली जी सर कल से मैं, मैं क्या है, कल से मैं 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 भाग आऊंगा, क्या कहना चाहते हैं? डी जी, डी रामू जी, पूनम चौधरी, अभिषेक, सूर्या, अनिल, अर्जुन, अनिल, सभी विद्वान दोस्तों का जवाब क्या आ रहा है? डी आ रहा है। अरे भाई साहब डी कैसे दे रहे हैं आप लोग? अरे कौन सा पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से महिलाओं की सुरक्षा या कल्याण से संबंधित कौन सा अधिनियम 2013 में पारित हुआ? 2013 में दोस्तों ये नहीं आया क्या कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न अधिनियम? अरे यौन यौन की जगह लैंगिक लिखा है भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं लिखा है, पर्यायवाची शब्द है उनका, समझ सकते हैं आप मेरे विद्वानों। तो जवाब सी हो जाएगा। काहे डी दे रहे हो रे? अरे काहे डी दे रहे हो? पूनम जी गलत है, अभिषेक जी, सूर्या, अनिल, अर्जुन, अनिल रेगर साहब बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। सीमी जी, सुनील जाखड़ जी, आर जे इक्कीस साढ़ा जाट है। सर संडे को क्लास लगती है क्या? और खास बात बताना भूल गया मैं, इस संडे को, अरे संडे कब है? 21, अभी चल रहा है क्या है, नवंबर चल रहा है, 21 नवंबर को, 21 नवंबर को देखो सुबह हम लगेंगे लगभग साढ़े आठ बजे, एक मैराथन क्लास लेंगे। उस क्लास के अंतर्गत मेरे प्यारे विद्वान दोस्तों हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, ओलंपिक पढ़ने वाले हैं, पैरा ओलंपिक पढ़ने वाले हैं, स्पोर्ट्स में पढ़ने वाले हैं, पॉलिटी के क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं, हिस्ट्री के क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं हम दोस्तों, उसमें इन्वायरमेंट के क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं, इकोनॉमिक्स पढ़ने वाले हैं, यानी सब कुछ पढ़ेंगे हम। एक मैराथन सेशन चलेगा अपना लॉन्ग टाइम के लिए, याद रखना सुबह सुबह 9 बजे का समय रहेगा मेरे विद्वान दोस्तों, ठीक है ना। सुबह सुबह 9 बजे, कब? संडे। संडे कब है? 21 नवंबर को, समय साढ़े आठ बजे सबको आना है। आ जाओ तो क्वेश्चन क्या बोलता है, लैंगिक उत्पीड़न से महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम से क्या तात्पर्य है, या कार्यस्थल पूछा है। लैंगिक उत्पीड़न घरेलू हिंसा वाला नहीं पूछा है। पहला बोलता है शारीरिक संपर्क और फायदा उठाना। भाई साहब शारीरिक संपर्क, थोड़ी सी इसके बारे में हम बातचीत करेंगे। उसके बाद में लैंगिक पक्षपात की मांग या अनुरोध करना, ये भी हमें मामला थोड़ा ठीक ठाक लगता है। तीसरा है लैंगिक टिप्पणियां करना। अरे दोस्तों तीनों सही हो गया तो बच गया क्या? अरे डी हो गया रे। कैसे हुआ सर जी? ऐसे हुआ। क्या बोले? लैंगिक उत्पीड़न, कार्यस्थल पर यौन यौन उत्पीड़न। कार्यस्थल पर का, पर यौन उत्पीड़न की परिभाषा क्या होती है कि किसी महिला को कार्यस्थल का झांसा देकर के उसके साथ संबंध बनाना या संबंध बनाने का प्रयास करना। दोस्तों आमतौर पर, आमतौर पर क्या मैं ये ऐसा गारंटी के साथ कह सकता हूं कि एक सप्ताह में ऐसे 7 दिन में से 3 या 4 दिन अखबार में ये खबर आती है कि किसी महिला को दिल्ली से जयपुर में कार्यस्थल का झांसा देकर उसके साथ रेप किया, हैदराबाद से जयपुर बुलाया, हैदराबाद बेंगलोर से दिल्ली बुलाया। इस प्रकार की घटनाएं होती रहती है दोस्तों देश के अंदर बहुत ज्यादा। लैंगिक पक्षपात की मांग या अनुरोध करना, कार्यस्थल पर महिलाओं के साथ किसी भी प्रकार का कोई अभद्र टिप्पणियां करना, लैंगिक टिप्पणियां करना दोस्तों, उसके ऊपर के रंग रूप से लेकर टिप्पणियां तो सब आ गए ना। अरे डी हो गया रे, अरे डी हो गया रे भाई साहब। लोकेंद्र जी बोले बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है। रामू जी, दीपसा जी, अर्जुन जी, सुनील जी, विराट कोहली जी, दिव्या जी, अरे भाई साहब सबका डी सही है। अरे यार किसी ने गलत जवाब नहीं दिया, इतने विद्वान हो गए क्या? अरे इतने विद्वान हो गए हमारे साथी।
अरे हमारे साथी इतने विद्वान हो गए कि सभी का सही जवाब आ रहा है दोस्तों। विराट कोहली जी बिल्कुल एकदम सही जवाब है आप लोगों का। और उसके बाद में आज का अपना तेरह नंबर का क्वेश्चन क्या बोलता है कि स्थानीय परिवाद समिति, ये वही है अपनी स्थानीय शिकायत समिति या स्थानीय परिवाद समिति, एक ही बात है कि संरचना, कालावधि व अन्य शर्तें। कालावधि क्या बोलते हैं? कालावधि यानी समय जो नब्बे दिन का, नब्बे दिनों में शिकायत करना अनिवार्य है। उसके बाद में साठ दिनों में दोस्तों सुनवाई होना अनिवार्य है और दस दिनों के अंतर्गत जांच हो सकती है धारा तेरह के अनुसार। दस दिन याद रखना है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है और इन सब कालावधि का वर्णन किया गया है इनकी धारा नौ के अंतर्गत। कहां पर किया गया है? धारा नौ के अंतर्गत वर्णन किया गया है मेरे लाडलो, याद रखना है। और धारा ग्यारह के दस के अंतर्गत, धारा नौ में इसका वर्णन किया गया है, धारा दस के अंतर्गत दोस्तों सुलह का वर्णन किया गया है, समझाने के ऊपर फोकस किया गया है। धारा ग्यारह के अंतर्गत इसमें जांच का वर्णन किया गया है, धारा ग्यारह में जांच का वर्णन किया गया है। और धारा तेरह के अंतर्गत इन दस दिनों के भीतर दोस्तों नियोक्ता को या आगे जिला अधिकारी को जांच भेजनी होगी रे लाडले साथियों। अरे जवाब ए वालों का चालान कट गया है और जो डी आंसर आ रहा है, जिनका आंसर डी आ रहा है मेरे विद्वानों का, उनका बिल्कुल सही है। सिमी, अनिल, देवू, अर्जुन, सुनील, नील, सुनीता पचार जी, संदीप चौधरी जी, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। बस लाइक्स की कमी आ रही है मेरे विद्वानों। पानी पीता हूं, अगले क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा आप लोग। आप तो खाना खा लिया आपने, मैंने भी खाना खा लिया, तो खाना खाने के बाद में प्यास तो लगती है, आप लोगों को पता है। हम्म अंकित शेखावत जी भी अपने साथ जुड़ चुके हैं। अंकित जी स्वागत है आपका भी इस प्यारे से सेशन में। और अगला क्वेश्चन है कि कार्यस्थल पर महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम में जांच लंबित रहने के दौरान क्या कार्रवाई नहीं की जा सकती। शानदार क्वेश्चन है भाई साहब, इंपॉर्टेंट। अरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जब कार्यस्थल के ऊपर महिलाओं के साथ उत्पीड़न हुआ है और उस मामले की जांच चल रही है तो उस कंडीशन के अंतर्गत क्या कार्यवाही नहीं कर सकते मेरे प्यारे साथियों। पहला है कि व्यथित महिला तथा प्रत्यर्थी का अन्य जगह स्थानांतरण, पहला स्थानांतरण ट्रांसफर। दूसरा कि व्यथित महिला को तीन माह का अवकाश, भाई साहब अवकाश तो नहीं दे सकते हम लोग, ठीक है ना, क्या है, अवकाश तो नहीं दे सकते, तो ये तो होगा ही नहीं। व्यथित महिला को आर्थिक सहायता, आर्थिक सहायता क्या पेंशन मिलेगी भाई साहब इसको। अन्य राहत जो विहित की जाए, यहां क्या पूछा है थोड़ा सा दोबारा इसमें दिमाग लगाइएगा कि अगर कोई महिला है उस महिला ने कार्य, इसके साथ किसी भी प्रकार का कोई यौन उत्पीड़न हुआ है कार्यस्थल पर, पुलिस में कंप्लेन चल रही है, उस मामले की जांच चल रही है, उस कंडीशन में महिला के साथ क्या क्या नहीं कर सकते। पहली कंडीशन यही है दोस्तों, उस महिला का स्थानांतरण नहीं कर सकते, ट्रांसफर नहीं कर सकते हम। क्यों? क्योंकि जब तक जांच नहीं आएगी तब तक उसका ट्रांसफर नहीं हो पाएगा। बी जवाब आ रहे हैं। अरे बी जवाब कैसे, पहले बी नहीं पहले ए हो जाएगा। अरे अर्जुन जी, दिव्यू जी, रामू जी, दीपसा, अर्जुन, कुलदीप, विष्णु साहब जी जुड़ चुके हैं और सेशन को फटाफट लाइक शेयर करते चलो रे। अरे मेरे लाडले साथियों, सेशन को जितना जल्दी हो सके, जितना ज़्यादा हो सके उतना लाइक और शेयर कीजिएगा मेरे लाडलो। आ जाओ बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। और अगला क्वेश्चन बोलता है मेरे साथियों कि लैंगिक उत्पीड़न के परिवाद के बारे में जांच कार्यस्थल पर, जांच याद रखना, जांच कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न अधिनियम में कितनी अवधि में की जाती है? दस दिन के अंतर्गत की जाती है। जांच दस दिन में होती है मेरे साथियों। और दस दिन के बाद में जांच के बाद में क्या होता है, ये नियोक्ता और अधिकारी, नियोक्ता और जो अपने पर जो अधिकारी होता है दोस्तों, जिला क्या बोलते हैं जिसको, जिले का अंतर्गत जो स्थानीय शिकायत समिति का अधिकारी होता है, जिला अधिकारी, उनको भेजता है ये नियोक्ता और जिला अधिकारी को, नियोक्ता और जिलाधिकारी को, जिलाधिकारी को कितने दिनों में? दस दिनों के भीतर। इसलिए इसमें त्वरित न्याय मिलती है। देखो दस दिन के अंतर्गत तो जांच हो जाती है, नब्बे दिनों में क्या होता है, मुकदमा दर्ज करवा सकते हैं, और साठ दिनों में सुनवाई हो जाती है। नौ से पंद्रह और एक सोलह, एक सौ साठ दिनों के भीतर भीतर तो मामला निपट जाता है भाई साहब। यहाँ वो सनी देओल वाला डायलॉग है ना, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख नहीं पड़ती है। यहाँ तो एक सौ साठ दिन ही है भैया जी, एक सौ साठ दिन में ही न्याय मिल जाती है दोस्तों, दस डे। बिल्कुल पूनम जी, सुनील जी, दीपसा जी, विराट कोहली, अनिल रेगर साहब, कुलदीप, सभी मेरे विद्वान दोस्तों का एकदम सही जवाब आ रहा है। अरे सेशन को बस थोड़ा सा लाइक्स करते चलिएगा, उसमें कंजूसाई मत कीजिएगा मेरे प्यारे विद्वान दोस्तों। सेशन को लाइक करते चलेगा। महिला एवं बाल अपराध की क्लास में Rajasthan Police के अंतर्गत, और Rajasthan Police में आप सबको पता है ये महिला एवं बाल अपराध का जो टॉपिक है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि दस के दस ला सकते हैं। छोटा पार्ट है, सिलेबस छोटा है, कम पढ़ना पड़ता है, बाकी चीजें बहुत ज्यादा पढ़ेंगे तब जाकर के दस बारह नंबर आएंगे। यहां छोटा सा मामला है। आगे बोलता है कि महिला आयोग जन सुनवाई में महिलाओं से जुड़ी किन समस्याओं और शिकायतों का समाधान प्रस्तुत करता है। या महिला आयोग की बात हुई है, किसकी मेरे विद्वानों? अरे महिला आयोग की। महिला आयोग क्या बोलता है ये सुनवाई, दहेज उत्पीड़न के बारे में बात हो सकती है, यौन उत्पीड़न के बारे में बात हो सकती है, घरेलू हिंसा के मामले में बात हो सकती है। तो बच गया क्या? उपयुक्त सभी, कुछ नहीं बचा। तो डी वाले एकदम सही होंगे। सर आप मेरा फेवरेट हो विराट कोहली जी। अरे भाई साहब विराट कोहली भी मेरे फेवरेट है।
मैं भी बहुत अच्छा क्रिकेट खेलता हूँ, विराट कोहली जितना अच्छा तो नहीं खेलता <laughs> लेकिन ठीक ठाक खेलता था एक जमाने में। मैं भी मेरे गांव का राहुल द्रविड़ हुआ करता था। देखो विराट कोहली तो नहीं था क्योंकि छक्के नहीं लगते थे मेरे से, मैं सिर्फ चौकों से काम निकालता था, आउट नहीं होता था। और विराट कोहली थोड़े अच्छे खिलाड़ी हैं, लेकिन अच्छे प्लेयर हैं दोस्तों। अर्जुन सिंह जी, पूनम जी, सुरेश, अर्जुन, सुनीता, विराट, सभी मेरे विद्वान दोस्तों का डी जो जवाब आ रहा है वो एकदम सही जवाब आ रहा है मेरे साथियों। आ जाओ बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। और अगला क्वेश्चन है कि दहेज से अभिप्राय है। देखो अब तक हम क्या पढ़ रहे थे, कार्यस्थल का मामला चल रहा था, घरेलू हिंसा वाला हो गया, कार्यस्थल वाला ज्यादा मामला हो गया, अभी और बात करेंगे हम रिपीटर में, रिवीजन में और आएंगे दोस्तों। अब मामला आया दहेज से अभिप्राय है। अरे दहेज का मामला आ गया भाई साहब, अरे दहेज का, और दहेज तो हम आज ही अपनी क्लास में पढ़ा करके आए हैं। अरे पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया आप लोगों को? अरे पढ़ाया है ना। दहेज प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से दी जाने वाली राशि होती है। और दहेज निषेध अधिनियम आया कब था? 1961 के अंतर्गत आया था। कब आया था? 1961 के अंतर्गत आया था दहेज निषेध अधिनियम। होता क्या है, पहले बात कर लेते हैं कि विवाह के अवसर पर वर पक्ष द्वारा कन्या पक्ष से आवश्यक रूप से लिया जाने वाला धन एवं वस्तु है, यानी दुल्हन से दुल्हे वाले आवश्यकता के अनुसार जो माल लेते हैं ना वो भी बोलता है कि कन्या के पिता द्वारा विवाह के उपलक्ष्य में वधु को स्वेच्छा से दी जाने वाली, यहां स्वेच्छा का नाम आया है, वो तो दोस्तों गिफ्ट हो गया, उपहार हो गया। सी बोलता है कि वधु के पिता द्वारा विवाह के अवसर पर वे की जाने वाले, अरे वे में क्या होता है, वे में तो लड़की के पिता पर डिपेंड करता है कि वो रसगुल्ला खिलाएगा, गुलाब जामुन खिलाएगा, काजू कतली खिलाएगा, या मावा की बर्फी खिला के काम निकालेगा, या बेसन वाले चक्की, या टेंट साधारण लगाएगा, या थोड़ा हाई फाई टेंट लगाएगा। वो तो लड़की के पिताजी पे ने कितने पैसे खर्च करें, वो दहेज में शामिल नहीं होते हैं भैया जी। डी बोलता है कि वधु पक्ष द्वारा कन्या के विवाह के अवसर पर वर को दी जाने वाली स्वेच्छा से भेंट, वर को तो वो जुहारी वगैरह देते हैं दोस्तों, अपनी भाषा में हम बोलते हैं, वो भी उपहार होते हैं, सब प्रेम भेंट होते हैं। तो बचा क्या मेरा भाई, बचा ए। ए क्या बोलता है, ए बोलता है कि विवाह के अवसर, सुनना एक बार है ना, विवाह के अवसर वर पक्ष, वर कौन होता है, दूल्हा। वर जानते हो ना सब, अरे छोरे छोरे सब दूल्हा होते हैं। कन्या पक्ष, कन्या पक्ष जानते हो दुल्हन, जब हम दूल्हा लिखे हैं तो दुल्हन शब्द का प्रयोग करेंगे कि दूल्हा द्वारा दुल्हन पक्ष से आवश्यक रूप से लिया जाने वाला धन और वस्तुएं हैं। जो बुलेट गाड़ी लेते हैं, जो 5 लाख 7 लाख 1 लाख कैश लेते हैं, प्लॉट लेते हैं, फ्लैट लेते हैं, वो सब किस में आएगा रे, दहेज में आएगा।
दहेज की धारा तीन क्या बोलती है कि दहेज लेना दहेज देना दोनों अपराध है। क्या है? दहेज लेना और दहेज देना दोनों अपराध है। रे लाडलो अनिल जी बिल्कुल सही जवाब है। अर्जुन सिंह जी, दीवू जी, रामू राम चौधरी जी, संदीप चौधरी जी, लोकेंद्र जी बोले कि सर मेरा सही है, आज ही फर्स्ट क्लास थी ऑफलाइन। बिल्कुल मेरे डियर अंकित शेखावत जी ए, अर्जुन सिंह जी ए, सबका सही है मेरे विद्वानों का। और उम्मीद करते हैं कि दस के दस ठोक के आओगे तो महिला बाल अपने वादा करते हैं हम आप लोगों से, गलत नहीं होने देंगे आपके। आगे आ जाओ दोस्तों, दहेज प्रथा पर प्रतिबंध लगाने हेतु देश में दहेज निरोधक अधिनियम कब पारित किया गया? भाई साहब अच्छा क्वेश्चन है। दहेज प्रथा पर, दहेज प्रथा दोस्तों प्रतिबंध लगाने हेतु देश में दहेज निरोधक अधिनियम कब पारित किया? ये देखो यहां पर पूछा गया है पारित कब किया गया। एक तो होता है पारित होना, एक होता है लागू होना, है ना। एक तो होता है पारित होना, दूसरा होता है लागू होना, दूसरा होता है लागू होना। दोनों में जरा अंतर है, जानते हो ना अंतर दोस्तों। अंतर सरकार के द्वारा है कि एक दिन तो उसको बना दिया जाता है, फिर एक दिन बोलते हैं कि हाँ भाई अब ये लागू हो चुका है। और ये जवाब आया यार बिल्कुल गलत जवाब आया है। अरे मेरे भाई इस लोगों बिल्कुल गलत जवाब है। अरे यार थोड़ा दिमाग लगा लेते, मैंने यहाँ पेन चला करके 26 जून किया है तो भी आप सही कर सकते थे भाई साहब। अरे कुलदीप विष्णु जी, रामू जी, अभिषेक जी, कुलदीप जी, अर्जुन जी बोल रहे हैं कि आज मैं भी फर्स्ट क्लास थी ऑफलाइन में। बिल्कुल मेरे विद्वान, कल हम दहेज वाला काम पूरा निपटा देंगे, आपको सबको दहेज दिला देंगे कल। कल देखो आप, अभिषेक जी, कुलदीप, सिमी, पूनम चौधरी जी, बाल मुकुंद कुमावत साहब, संदीप चौधरी जी का तो चालान कट गया भाई साहब। ए बी वालों का तो चालान डायरेक्ट कट गया, 26 जून उन्नीस सौ इकसठ को पारित हुआ। अब आगे क्वेश्चन एक ये भी आएगा दोस्तों कि लागू कब हुआ, ये अभी हम नहीं बताएंगे आप लोगों को, ये भी नहीं बताएंगे, ये आगे क्वेश्चन आएगा तभी बताएंगे आपको। तो आ जाओ बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन क्या होता है कि मुसलमानों में पति पत्नी की पारस्परिक सहमति से होने वाला तलाक को क्या कहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। देखो आज ही क्लास में मैंने बताया तो मेहर नाम का जो शब्द होता है, मेहर शब्द, मेहर शब्द को दोस्तों किसमें शामिल नहीं किया जाता है? मेहर शब्द को दोस्तों दहेज में शामिल नहीं किया जाता है, ठीक है ना। यहां पर बात चली है तलाक की कि आपस में पारस्परिक सहमति से, एक तलाक क्या होता है, सहमति से भी हो सकता है, जरूरी नहीं कि तलाक दोस्तों कैसे हो, तीन तलाक हो, तलाक तलाक तलाक, वो तो आजकल बंद हो चुका है। हालांकि तीन तलाक को बैन नहीं किया गया है, ये ध्यान रखना, तीन तलाक है लेकिन इंस्टेंट तीन तलाक एक साथ नहीं दे सकते। पहले क्या करते थे लोग, तलाक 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 एक साथ बोल दिया भाई साहब, तलाक तलाक तलाक, एक साथ तीन तलाक बोल दिया। फेसबुक पर लिख के भेज दिया तलाक तलाक तलाक, व्हाट्सएप पर पे लिख के भेज दिया तलाक तलाक तलाक, मेल आईडी भेज दी, लेटर भेज दिया, तलाक हो गया। अरे भाई साहब मजाक है, तलाक हो रहे हैं, ऐसा थोड़ी ना होता है, ऐसा नहीं होता है। तो फिर कैसे होता है? ऐसे होता है, अगर पारस्परिक तलाक हो तो उसको मुबारत बोला जाता है। क्या बोलते हैं लाडलो? मुबारत। अरे भाई साहब लियान इल्ला मिहर, अरे काहे, अरे अर्जुन सिंह जी मिहर नहीं, ये मेहर होती है। और मेहर क्या होती है? मेहर होती है दुल्हे के द्वारा दुल्हन को दी जाने वाली जो सिक्योरिटी राशि होती है, उसको बोला जाता है मेरे प्यारे साथियों, ठीक है ना। आज ही पढ़े ये तो सिमी जी, आज पढ़े लेकिन गलत जवाब दे दिया मेरे विद्वानों। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मुबारक हो जाएगा। एक मेरे विद्वान का जवाब भी सही आया है एक जुलाई, लेकिन एक जुलाई का क्वेश्चन आगे आएगा। बस लाइक्स में कमी आ रही है दोस्तों, अरे दोस्तों लाइक्स में कमी आ रही है, फटाफट आने दो लाइक्स को, फटाफट लाइक्स को आने दीजिएगा। और अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है मेरे प्यारे प्यारे विद्वान दोस्तों, और प्यारा सा क्वेश्चन क्या बोलता है कि दहेज मृत्यु में मृतका की मृत्यु होती है। दहेज मृत्यु एक धारा पढ़ेंगे हम, आगे आएगी दहेज मृत्यु। दहेज मृत्यु दोस्तों, दहेज मृत्यु में क्या होता है? जलाकर महिला को मारना या शारीरिक क्षति के माध्यम से महिला को जलाकर, मतलब उसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई जो जलने वाला पदार्थ है दोस्तों वो डाल करके उसको जला दिया जाता है। शारीरिक क्षति के माध्यम से उसको ठोक पीट पीट करके उस महिला की हत्या कर दी जाती है, या सामान्य परिस्थिति में कोई इस प्रकार से उस महिला को विषाक्त पदार्थ खिला करके जला दिया जाता है दोस्तों, तो इसमें उपयुक्त सभी आएगा। धारा कौन सी लगती है दोस्तों? धारा तीन सौ चार, अरे धारा, अरे धारा भाई साहब तीन सौ चार बी लगती है ना। और कहीं कहीं पर आपको ऐसे भी लिखा आ सकता है तीन सौ चार ख, तीन सौ चार ख भी आ सकता है मेरे प्यारे साथियों, ठीक है ना। बिल्कुल, अरे बिल्कुल लाइक ठोक दिया है, ठोको भाई ठोको दोस्तों। अरे लाइक ठोकना है, किसी और को मत ठोक देना। Sir ji good night Virat Kohli साहब इतने जल्दी काहे सो गए? अरे अभी तो दस मिनट और पढ़ेंगे मेरे लाडले साथी, अभी तो दस मिनट और पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है ना। बिल्कुल सर लाइक ठोक दिया है, डी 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 सभी का सही जवाब आ रहा है। अगला क्वेश्चन बात कर लेते हैं कि दहेज मृत्यु के लिए दोषी ठहराया जा सकता है। अरे दहेज मृत्यु में दोषी किसको ठहराते हैं दोस्तों? अरे दहेज मृत्यु में पति को भी ठहरा सकते हैं, पति और नातेदार को भी ठहरा सकते हैं, और पति व नातेदार दोनों को ठहरा सकते हैं। पति के नातेदार या नातेदार का मतलब क्या होता है लो? अरे नातेदार का मतलब होता है रिश्तेदार। क्या होता है? अरे नातेदार का मतलब होता है दोस्तों रिश्तेदार, और रिश्तेदार का जवाब क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। कुलदीप विष्णु जी बोलते हैं कि सब लाइक कर दो दो प्लीज, शोर काहे चलने को।
अंकित जी डी, अर्जुन, पूनम चौधरी, लोकेंद्र, अर्जुन सिंह, अनिल रेगर साहब, सीमी सिंह जी, लोकेंद्र सिंह जी, सुनील जाखड़ साहब, सभी मेरे विद्वान दोस्तों का जो जवाब आ रहा है वो एकदम राइट जवाब आ रहा है साथियों, एकदम राइट जवाब आ रहा है मेरे साथियों। नातेदार का मतलब रिश्तेदार, बिल्कुल अर्जुन सिंह जी, नातेदार का मतलब रिश्तेदार। लगाते हैं ना कि तेरी बहू को क्या मिला है, देखो हम तो हम तो स्कॉर्पियो लेके आए हैं, हम तो टाई ट्वेंटी लेकर आए हैं, हमें तो पांच लाख केस मिले हैं। हमेशा आग में और अधिक घी उड़ेलने का काम दोस्तों पड़ोसी रिश्तेदारी तो करते हैं ना, <laughs> यही तो करते हैं ना। और हम लोग भी जब पढ़ते हैं, नौकरी नहीं लगते हैं, तो सबसे ज्यादा अपन को परेशान कौन करते हैं? रिश्तेदारी करते हैं कि अरे छोरा पढ़ रहे हो तुम, बहुत दिन होगा, नौकरी कौन लागी रे, कहीं कर रहे हो तुम? अरे भाई साहब हम पढ़ रहे हैं, हमें भी पता है नौकरी हम नहीं लगी, हमें भी पता है, हम भी इस मामले से दुखी है, लेकिन आप काहे उसके अंतर्गत जले में जले में क्या बोलते, जले पे नमक लगा रहे हैं यार, पहले से नौकरी नहीं लगे ऊपर से और यार बातें ताजा कर रहे हो। आ जाओ अगले क्वेश्चन के अंतर्गत। अगला बोलता है कि भाई जी जी भारतीय दंड संहिता 1860 की किस धारा में दहेज मृत्यु के बारे में, अरे दहेज मृत्यु कौन सी आ गई भाई साहब? सी धारा। कौन सी आ गई? सी धारा आ गई 304 बी के अंतर्गत मेरे प्यारे विद्वान दोस्तों। कौन सी में? 304 बी के अंतर्गत दोस्तों दहेज मृत्यु। 304 ए में है लापरवाही से कोई मृत्यु हो जाती है। 304 ए में क्या होती है? लापरवाही से, लापरवाही से मौत दोस्तों कोई हो जाती है। अगर आप गाड़ी चला रहे हो, जानबूझ करके किसी को मार रहे हो, उस वो मौत उसमें शामिल होती है। 305 में होती है कि कोई पागल आदमी, कोई मूर्ख आदमी या कोई नाबालिग है, वो इस प्रकार का आदमी कोई आत्महत्या कर लेता है तो वो इसके अंतर्गत शामिल आती है, ठीक है ना। रिश्तेदार ही हमारे कॉन्फिडेंस को मार देते हैं। अर्जुन सिंह जी बिल्कुल समझदार है, मुझे लगता है आप में मेरे में एक ही बात बीती है, <laughs> ठीक है ना। <laughs> बिल्कुल रामू राम चौधरी जी बिल्कुल सी जवाब सही है, बस लाइक ठोकते चलो, लाइक ठोकते चलो मेरे लाडले साथियों। और आज का तेईस नंबर का क्वेश्चन क्या बोलता है आपके सामने कि दहेज की मांग करता है। दहेज कौन मांगता है रे? अरे सर मानो भंडारी चले गए, अरे सर मन्नो भंडारी चले, मन्नो भंडारी चले गए भाई साहब, सी जवाब आ रहा है अंकित जी का, और सही का जवाब भी आ रहा है। देखते हैं, बिल्कुल सी जवाब पिछले क्वेश्चन का एकदम राइट जवाब है। आ जाओ अगले क्वेश्चन पर। दहेज की मांग करना जायज है, अधिकार है, सामाजिक प्रथा है या अपराध है? भाई साहब अपराध है। धारा कौन सी बोलती है? धारा तीन इसकी क्या बोलती है? हमने आज लिखाया था। धारा तीन में दहेज लेना, दहेज, दहेज लेना और देना, दहेज लेना और, और दहेज देना दोनों अपराध है। दोनों क्या है रे? दोनों अपराध है मेरे प्यारे साथियों। और इसमें यहाँ पर सजा कितनी होती है? यहाँ पर सजा छह माह की और पंद्रह दस हजार रुपये जुर्माना। यहाँ तो मांगना भी बात है, यहाँ तो मांगने की बात है दोस्तों। तो राइट जवाब क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा।
अर्जुन सिंह, अभिषेक, अनिल, सुनील, शिव प्रकाश, संदीप चौधरी, सबका जवाब सही आ रहा है डी। बस थोड़ी सी लाइक में कमजोरी आ रही है, पता नहीं काहे हो रहा है। अरे पता नहीं काहे इतनी कंजूसाई कर रहे हो मेरे लाडले साथियों। थोड़ा सा लाइक्स बढ़ाते चलिएगा, थोड़ा सा बढ़ाते चलिएगा। आ जाओ अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। आज का अपना सेकंड लास्ट क्वेश्चन है और हमने बोला था ना कि ये क्वेश्चन आगे आएगा। बताओ देखिए, बताओ मेरे विद्वान दोस्तों, क्वेश्चन पूछ रहा है कि दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ कब लागू हुआ। हमने थोड़ी देर पहले क्या देखा था, कब पारित किया गया, और पारित में क्या आ रहा था, 26 जून आ रहा था। और यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, कब लागू हुआ था, और लागू में क्या हो रहा है, 1 जुलाई आ रहा है। और 1 जुलाई कौन से ऑप्शन में आ रहा है, उन्नीस सौ इकसठ में आ रहा है। और आपको बता दें कि जो दहेज निषेध अधिनियम है ये संयुक्त बैठक से पास हुआ था। कौन सी बैठक से है, संयुक्त बैठक से। कौन बुलाता है, राष्ट्रपति बुलाता है। राष्ट्रपति कौन से अनुच्छेद के तहत बुलाता है, अनुच्छेद 108 के तहत बुलाता है। अध्यक्षता कौन करता है, अरे लोकसभा अध्यक्ष करता है। अरे साथियों लोकसभा, अरे लोकसभा अध्यक्ष इसकी अध्यक्षता करता है। भारत में अब तक कितनी बार लग चुकी है, तीन बार लग चुकी है। कब कब लगी, उन्नीस सौ इकसठ में, 1961 में, 1978 में और 2002 के अंतर्गत है। उन्नीस सौ इकसठ में क्यों लगी, क्यों लगी, दहेज निषेध अधिनियम के लिए। उन्नीस सौ अठहत्तर में क्यों लगी दोस्तों, बैंकिंग सर्विस कमीशन अधिनियम के लिए। 2002 में पेटा अधिनियम आया था मेरे लाडले साथियों, आतंकवादियों से संबंधित था। 1 जुलाई आज ही पढ़ाया है। अरे वाह रे मेरे विद्वानों, ऐसे जवाब देते हो तो मजा आता है फिर तो। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, विशाल, वीरेश कुमार जी, सुनीता पचार, अर्जुन, लोकेंद्र, अनिल, रामू चौधरी, सुनील जाकर, लोकेंद्र, कुलदीप विश्नोई, अंकित शेखावत, संदीप चौधरी, दिव्यश्री, सबका सही जवाब आ रहा है। एक जुलाई एकदम राइट जवाब आ रहा है। उन्नीस सौ अठहत्तर, दो हजार दो। अनिल साहब बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं आप, और आपका <laughs> क्या बताने, ठीक है ना। आज का लास्ट क्वेश्चन देखिएगा कि दहेज लेना व देना किस अधिनियम में दंडनीय अपराध है दोस्तों। देखिएगा, दहेज प्रतिषेध अधिनियम, दहेज निवारण अधिनियम, दहेज प्रतिषेध अधिनियम, दहेज प्रतिषेध और निवारण अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ। ये लगभग मिलते जुलते हैं, जहां प्रतिषेध और निवारण एक साथ आ जाए ना, बस वो कर देना है ना। प्रतिषेध और निवारण बस एक साथ मामला आ जाए तो वहीं निपटा देना। मोइन खान साहब जी जुड़े हैं, लेकिन मुझे लगता है सो करके उठ गए हैं। मोइन बेटा थोड़ा सा जल्दी पधार जाया करो, है ना। आप लाइक करते चलो साथ में और फिर सो जाओ, क्योंकि अपना क्वेश्चन पूरा हो गया है। और सुबह सात बजे, अरे मेरे साथियों सुबह सात बजे सुबह सात बजे अपने करंट अफेयर की क्लास, अपने करंट अफेयर की क्लास दोस्तों रहेगी। और ये आप लोगों के लिए खास सूचना है कि अपने Rajasthan Police की ऑफलाइन बैच प्रारंभ है। क्या है? अपने ऑफलाइन बैच प्रारंभ है दोस्तों Rajasthan Police के। तो आप लोगों को क्या करना है रे मेरे साथियों, अरे आप लोगों को क्या करना है साथियों, आप लोगों को इसमें एडमिशन लेना है जिन्होंने नहीं लिया है मेरे विद्वान दोस्तों, ठीक है ना। भूल गया था, अच्छा तो भूला मत करो मेरे साथियों, पढ़ाई कर रहे थे। तो मेरे प्यारे साथियों, सर कल ऑफलाइन क्लास में मिलते हैं गुरुजी। बिल्कुल मेरे साथियों, सभी दोस्तों लाइक करते चलिएगा, रोज टाइम बनाऊंगा, बिल्कुल अच्छी बात है। तो मेरे प्यारे विद्वान दोस्तों, मिलते हैं आपसे सुबह सात बजे करंट अफेयर के साथ। तब तक के लिए दस बज रहे हैं, थोड़ा रिवीजन और कर लीजिएगा, अगर समय है थोड़ा और पढ़ लीजिएगा। और अपना ख्याल रखिएगा, सर्दी का मौसम है, अपनों का ख्याल रखिएगा, छोटे लोगों को प्रेम दीजिएगा, बड़ों का सम्मान दीजिएगा और अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से निर्धारित कीजिएगा कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें। मिलते हैं सुबह सात बजे। जय हिंद, जय भारत।